Hello one and all, welcome to Learners Garage Education. यहाँ पे computer क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होगा, Jharkhand Sachivalay 2022 एग्जाम अभी नोटिफिकेशन आने वाला है फिफ्टीन ऑफ जनवरी से उसका, उसका फॉर्म भराएगा। तो वहाँ पे हम लोग computer question देखेंगे और मैं इंग्लिश लैंग्वेज और जो जीएस होता है पोर्शन उसको मैं कवर करूँगा यहाँ पे। ओके, तो जनरल स्टडीज़ का पेपर यहाँ से आपको कंप्लीट मैं करा दे रहा हूँ, जिसमें आपका इंग्लिश का क्वेश्चन भी होगा और computer वगैरह होगा और जनरल अवेयरनेस जो होगा वो सारा मैं यहाँ पे कंप्लीट करा दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कीजिए और अगर कुछ इसके रिगार्डिंग कुछ अगर कुछ मैटर होता है या कोई अगर सजेशन है या कुछ, कुछ डाउट आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में चिपका सकते हो अपना क्वेरी को, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। हार्ड कॉपी निम्नलिखित में किससे प्राप्त होता है? तो यहाँ बात की जा रही है हार्ड कॉपी के बारे में। देखिए पहले अंडरस्टैंड यह करना होता है कि हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी क्या होता है। देखिए हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने के लिए, जैसे कि मान लेते हैं कि आप गए कहीं कैफ़े में, ठीक है, तो वहाँ से एक आपको कुछ आप काम करवाया, ठीक है, तो उसमें आपको प्रिंट निकाला, ठीक है, और प्रिंट निकाल कर दे दिया। प्रिंट दो तरह से दे सकता है, हो सकता है एक पीडीएफ के या अदर डॉक्यूमेंट्स फाइल में दे सकता है, और एक जो होता है कागज़ पे आपको प्रिंट करके रिसीविंग दे दे, ठीक है। तो मान लेते हैं कागज़ पे किया हुआ है आपका प्रिंटिंग और रिसीविंग है, और ये है से आपका पीडीएफ दे दिया, मोबाइल में सेंड कर दिया, आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर दिया, सपोज that, ठीक है। तो ए वाला पार्ट जो फर्स्ट है जिसमें आपको रिसीविंग पेपर के रूप में मिला है वो आपका हार्ड कॉपी हो गया और ए आपका सॉफ्ट कॉपी हो गया। तो हार्ड कॉपी को आप लोग टच कर सकते हो, हार्ड कॉपी को आप लोग टच कर सकते हो, परंतु जो सॉफ्ट कॉपी होता है उसको आप टच नहीं कर सकते हो। बात समझ में आ रही है? हार्ड कॉपी को टच कर सकते हैं, सॉफ्ट कॉपी को टच नहीं कर सकते हो। तो ये होता है हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी। तो अंडरस्टैंड कीजिए कि यहाँ से कीबोर्ड से क्या कोई चीज़ आप लोग को मिलेगा, नहीं मिलेगा। मॉनिटर से कुछ मिलेगा? हाँ मिलता है मॉनिटर से। ये भी एक आउटपुट डिवाइस होता है, ओके, आउटपुट डिवाइस होता है। जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ आते जाएगी बीच में उसको मैं डिस्कस करते जाऊंगा। एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा lucrative होगा, इसको ध्यान से देखा देखिएगा। ये आउटपुट डिवाइस है तो ये मॉनिटर पर क्या देता है, कोई तो डिस्प्ले करेगा, बट हार्ड कॉपी यानी कि उसको छू नहीं सकते हैं जो भी चीज़ आएगा। लेकिन प्रिंटर से जो निकलेगा, प्रिंट होकर निकल के आता है पेपर के रूप में, उसको हम लोग छू सकते हैं। तो हार्ड कॉपी का एग्जाम्पल प्रिंटर हो गया। बात समझ में आ रही है? कीबोर्ड हो गया, मॉनिटर हो गया, ये सारा इनपुट डिवाइस, कीबोर्ड हो गया इनपुट डिवाइस और मॉनिटर हो गया आउटपुट डिवाइस, इसको याद रखिएगा, ठीक है। ऐसे इनपुट और आउटपुट डिवाइस का ना एक टोटल मैं यहाँ पे डाल चुका हूँ, आगे आप लोग जाइएगा तो आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो printer is the correct answer याद रखिएगा। तो हार्ड कॉपी वो होता है। कंपाइलर किसी computer का कौन सा भाग होता है? तो कंपाइलर याद रखिएगा सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। क्या होता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर का पार्ट होता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसी पार्टिकुलर पर्पस के लिए बनाया जाता है, जैसे व्हाट्सअप है तो उस किसके लिए बनाया गया है? चैटिंग के लिए है, वीडियो कॉलिंग के लिए है, ठीक है, और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए अब हो गया है उसको, यानी कि बहुत सारे लोगों को एक साथ आप वीडियो कॉल कर सकते हो, ठीक है। तो वो होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। चलिए थोड़ा सा बात करेंगे यहाँ से दो चीज़ होता है ना, एक होता है कंपाइलर, एक होता है असेंबलर। अब इस पर हमेशा क्वेश्चन एग्जाम में आते रहता है। तो देखिए कंपाइलर करता क्या है, जैसे हाई लेवल लैंग्वेज है उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। बात समझ में आ रही है? हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कर सकता है। जैसे आप लोग नाम सुने होंगे ना लैंग्वेज का नाम, जैसे जावा है, सी प्लस प्लस है, तो ये सब computer का लैंग्वेज होता है, तो सब के बारे में आप लोग याद रखिएगा। तो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लैंग्वेज में कौन करेगा? कंपाइलर करेगा। और असेंबली लैंग्वेज को जो मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने वाला काम है असेंबलर करेगा। तो इसको याद रखिएगा, स्लाइड को, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दो कॉन्सेप्ट, बार बार एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं इससे। चलिए, एक ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, तो बात समझो। जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम होता क्या है, जैसे गाड़ी को चलने के लिए आपको रोड चाहिए, ट्रेन को चलने के लिए आपको ट्रैक चाहिए होता है, ओके। उसी तरह से कोई भी मोबाइल वगैरह को, ठीक है, एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, यानी मोबाइल में किसी चीज़ को रन कर, कराने के लिए एक क्या होता है, प्लेटफॉर्म चाहिए होता है। तो उसी प्लेटफॉर्म को ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का भाग होता है। क्या होता है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का भाग होता है। आइए थोड़ा सा चर्चा करेंगे इसके बारे में। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसको शॉर्ट में आप लोग ओएस ही बोलते हैं, एक ऐसा सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जो कि computer हार्डवेयर को मैनेज करता है, ठीक है, सॉफ्टवेयर के रिसोर्सेज को भी मैनेज करता है और एक सर्विस प्रोवाइड कराता है computer प्रोग्राम के लिए, यानी कि कोई काम वगैरह करने के लिए आप लोग को सुविधा देता है, उसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। कुछ कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में यहाँ से देख लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लिनक्स है, ओके, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ है, एंड्रॉयड है जिस पर हम लोग का मोबाइल वगैरह चलता है, एप्पल मैक ओएस है और एप्पल आईओएस है जिस पर एप्पल का फ़ोन चलता है, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें है कुछ कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम, तो इसको याद रखिएगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, तो कोई बोले तो कंफ्यूज नहीं करना, ठीक है। एमपीजी किस तरह के फाइल का एक्सटेंशन है बताइए। थोड़ा सा एमपीजी का फुल फॉर्म जान लीजिए, <laughs> क्वेरी अपने आप सॉल्व हो जाएगा। इसका मतलब होता है मूविंग पिक्चर ग्रुप्स। अब समझ में आ गया, मूविंग पिक्चर्स यानी कि वीडियो के लिए यूज होता है ना। तो आपको देखिएगा कि मूवी वगैरह बनाया जाता है ना, तो इसका एक्सटेंशन का यूज करके बहुत सारे फाइल को इकट्ठा करके वीडियो बनाया जाता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं video MPG, moving picture groups. एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की जो प्रोसेस होता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको रीडिंग कहते हैं। देखिए एक तरह से लोडिंग होता है, जैसे कि आप प्रोसेस में कहीं डाटा डाल के कोई चीज़ आप लोग देखना चाहते हैं computer में, तो उसको रीडिंग बोलते हैं। उसको याद रखिएगा, रीडिंग कहा जाता है, ठीक है। स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की प्रक्रिया को रीडिंग कहा जाता है। देखिए यहाँ से ना इसको रीडिंग को लोग जो है सो डाउनलोडिंग से कंफ्यूज कर जाएंगे। जैसे यहाँ थोड़ा थोड़ा समझिएगा, बहुत एक लार्ज नेटवर्क है। अब मान लेते हैं कि बहुत छोटे छोटे लोग फ़ोन है, ठीक है। यहाँ पे एक ट्रांसमिशन टावर लगा हुआ है, ठीक है। सपोज करते हैं ट्रांसमिशन टावर है, ठीक है। चलिए ये टावर बन गया, ठीक है, ऐसा ऐसा नेटवर्क दे रहा है, ठीक है, टावर है। तो यहाँ से मोबाइल से हम लोग कोई चीज़ अगर सर्च करते हैं तो ये अब सबसे पहले तो ये नेटवर्क से कनेक्ट होता है, ओके। उसके बाद जो बहुत बड़ा computer, इंटरनेट क्या होता है, इंटरनेट जो होता है ऐसे बहुत बड़ा computer होता है, तो वहाँ से इसके पास डेटा जाता है, ठीक है। तो अगर खोजता है इसमें कि कहाँ जो चीज़ आपने सर्च किया उसमें नेटवर्क थ्रू इसको सर्च करता है, सर्च करके इसको जो है से आपको यहाँ पे भेज देता है, ठीक है, इसको सर्च करके आपको भेजता है, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस होता है इसको हम लोग डाउनलोडिंग कहते हैं, यानी कि बहुत बड़े computer से छोटे computer में डेटा को टेक्स्ट कॉपी करने के प्रोसेस को डाउनलोडिंग कहते हैं, उसको रीडिंग नहीं कहते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा कंफ्यूजन इसको दूर रखिएगा, डाउनलोडिंग ये प्रोसेस होता है ना, और रीडिंग क्या होता है, बस डेटा डालकर लोड करने के प्रोसेस को हम लोग देखते हैं कि क्या है, ठीक है, उसको लोडिंग कहते हैं या जिसको राइटिंग आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ये कन्फ्यूजन मत रखिएगा, डाउनलोडिंग में कन्फ्यूजन नहीं होना ना, बड़े computer से छोटे computer में डेटा को कॉपी करने की प्रोसेस होता है उसको आप लोग डाउनलोडिंग बोलिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ बताना है कि इनमें से कौन नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, ठीक है। तो नॉन वोलेटाइल मेमोरी पहले समझ लीजिए कि वोलेटाइल मेमोरी और नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता क्या है। तो एक होता है वोलेटाइल मेमोरी, एक होता है non volatile memory. Suppose that मैं अभी computer पे इसको काम कर रहा हूँ और अचानक से मेरा मोबाइल जो है से हैंग कर जाता है और बंद हो जाता है, ठीक है। तो उसके बाद जब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ये सारे डेटा क्या हो जाएगा, तो अचानक से इरेज कर जाएंगे। मैं फिर से पूरा जो फ़ोन को ऑन करूँगा तो ये सारे डेटा हमको मिलने वाले नहीं है। तो यह इसका मतलब है कि ये क्या हो गया, ये हो गया वोलेटाइल, यानी कि वोलेटाइल मतलब आप लोग केमिस्ट्री पढ़े हो ना, वोलेटाइल क्या होता है, गायब होने वाला चीज़, ठीक है, उसको बोलते हैं वोलेटाइल, ठीक है। तो वोलेटाइल सबसे पढ़े हैं, साल्ट वगैरह शुगर, इसको वोलेटाइल बोलते हैं क्योंकि पानी में लोग घुल जाता है। तो वोलेटाइल मतलब खत्म होने वाला चीज़ जो क्या हो जाए, समाप्त हो जाए, तो उसको वोलेटाइल बोलते हैं। तो ये होता है वोलेटाइल। और नॉन वोलेटाइल होता है कि अगर कहीं डेटा अगर कहीं इकट्ठा हो गया, ठीक है, तो खत्म नहीं होगा। जैसे कि मेरा मोबाइल में अगर कोई सॉन्ग होगा, ठीक है, पेन ड्राइव में कुछ मैं स्टोर करके रखा हूँ, तो अब ये computer बंद हो जाए या चालू रहे, उसमें डेटा स्टोर है तो स्टोर है, वो खत्म नहीं होगा। तो सब नॉन वोलेटाइल मेमोरी का एग्जाम्पल होता है। बात समझ में आ गई। तो वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल यही होता है। अब थोड़ा समझ लीजिएगा, जैसे देखिए यहाँ पे सी डी रोम है, ठीक है, यानी compact disc read only memory, और डी वी डी होता है डिजिटल वीडियो डिस्प्ले होता है, तो डिस्क होता है, ठीक है, तो वो क्या होता है रैंडम रीड ओनली मेमोरी, और हार्ड डिस्क होता है। तो ये सारा जो है ना नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, यानी कि डेटा इसमें डीवीडी है, सीडी है, कॉम्पैक्ट डिस्क है, डिजिटल वीडियो डिस्क है, ठीक है, तो रोम है, हार्ड डिस्क है, इस सब में डेटा क्या होता है, डेटा जो है नॉन वोलेटाइल होता है, यानी कि खत्म नहीं होगा अगर एक बार स्टोर हो गया। वोलेटाइल मेमोरी थोड़ा सा भी देख लीजिएगा, जैसे कि रैम होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जैसे कि computer में हम लोग काम करते हैं तो जो डेटा आप तुरंत डालते हैं तो जो प्रोसेस करके देता है, ठीक है, वो आपका रैम होता है, उसके बाद वो खत्म हो जाएगा तुरंत, तो होता है वोलेटाइल मेमोरी। और कैश मेमोरी भी जो होता है से एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है, यानी कि खत्म हो जाता है तुरंत, ठीक है, इसको गुप्त मेमोरी भी कहते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से किस मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की गति है। जो बताना है कि जो मैग्नेटिक डिस्क से ज़्यादा किसका डेटा एक्सेस करने की कैपेसिटी होता है, सी डी रोम में, C D R W, D V D या मतलब नन ऑफ द एबव। तो इसका आंसर नन ऑफ द एबव है। मैग्नेटिक डिस्क बहुत फास्ट ऐसे डेटा को एक्सेस करता है ये सब के अला तुलना में, ठीक है, तो बहुत फास्ट होता है मैग्नेटिक डिस्क में, तो इसका आंसर कोई नहीं होगा, ठीक है, तो ये सबसे फास्ट डेटा एक्सेस कर लेगा मैग्नेटिक डिस्क। थोड़ा सा नेक्स्ट स्लाइड में देख लीजिएगा इसको, यहाँ से स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है।
एक बीट में कितना होता है? एक बीट में होता है जीरो या वन होता है, ठीक है। computer आप लोग को मालूम होगा कि जीरो और वन को ही अंडरस्टैंड करता है। सबसे पहले आप लोग डेटा कोई भी इंटर डालते हैं तो उसको इंटरप्रेट करके उसको जीरो वन में कन्वर्ट करता है, देन आफ्टर दैट उसको क्या करता है, समझता है। एक बाइट में आप लोग देख लीजिएगा एट बीट होता है ना, बीट बीट। एक के बी में कितना होता है, दस सौ चौबीस बाइट होता है, ये देखिएगा। मेगाबाइट में आप लोग दस सौ चौबीस के बी देख सकते हैं। एक जी बी में आप देखते हैं दस सौ चौबीस एम बी, आप लोग इसको यूज करते होंगे। टेराबाइट जो होता है दस सौ चौबीस टी बी होता है। एक पेटाबाइट जो होता है से दस सौ चौबीस टी बी होता है। यहाँ पे बिंदी लगे है, लग रहा है डेसिमल है, लेकिन डेसिमल नहीं है, ठीक है, दस सौ चौबीस टी बी है। एक क्वेश्चन यहाँ से बार बार आता है, देखिए यहाँ स्टोरेज डिवाइस का कैपेसिटी वगैरह थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, तो हमको नहीं लगता है कि सारा जो इंपॉर्टेंट आएगा, लेकिन यहाँ से देखिए जो फ्लॉपी डिस्क है ना बार बार आ चुका है, वन पॉइंट फोर फोर होता है ना, देखिएगा एग्जाम में वन पॉइंट फोर फोर होगा, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, बट फोर फोर हो सकता है, ज़्यादा चांसेस है कि one point four four M B होता है फ्लॉपी डिस्क का कैपेसिटी। एक ब्लूरो का भी याद रखिएगा ट्वेंटी फाइव जी बी से लेकर one twenty eight G B तक आप लोग स्टोर कर सकते हैं, और डी वी डी में देख लीजिएगा फोर पॉइंट सेवन जी बी तक होता है। ऐसे बने कि अगर डी वी डी अगर पुराने टाइम में आप लोग को घर में होगा तो वहाँ से दो, दो तीन मूवी, दो मूवी तक, तीन मूवी तक आ जाता था, ठीक है। और सी डी वगैरह आप लोग देख सकते हैं कि जितना भी मूवी होता था उसमें जो सी डी होता था उसमें अलग अलग कैसेट को चेंज करना होता था डी वी डी प्लेयर में, ठीक है, ये सारी चीज़ होता है। और एक ना एक निबल में, एक निबल में होता है आपका फोर बीट, याद रखिएगा, एक निबल, एक निबल में फोर बीट होता है, इसको याद रखिएगा। तो ये सारा हो गया, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है ना आप लोग के लिए, तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही जरूर। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। सर्च इंजन के बारे में बताना है कि सर्च इंजन क्या होता है भाई। तो सर्च इंजन कुछ नहीं होता है, जैसे कि मोबाइल में आप लोग के पास क्रोम होगा, गूगल क्रोम होगा, ठीक है। तो इस तो गूगल जो है सबसे बड़ा अभी सर्च इंजन है, सबसे आप लोग बोल सकते हैं। तो सर्च इंजन वही होता है कि डेटा वगैरह को एक्सेस हम लोग एक इंटरनेट पर जो डेटा एक्सेस करते हैं जिस पार्टिकुलर एप्लीकेशन के थ्रू, उसको हम लोग सर्च इंजन कहते हैं। तो एक ऐसा प्रोग्राम होता है, computer प्रोग्राम होता है जो वर्ल्ड वाइड वेब पर दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट को खोज करता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो वही वाला प्रोसेस है, जैसे कि बहुत बड़ा क्या होता है, इंटरनेट एक बहुत बड़ा computer होता है ना, वो जहाँ पे अलग अलग लोकेशन पे अलग अलग तरह का डेटा को क्या किया रहता है, स्टोर किया हुआ रहता है हर हर एक कोई। जैसे मैं अभी computer यूट्यूब पे इसको वीडियो को डाल रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं मैं यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर अपना डेटा को क्या कर रहा हूँ, डाल रहा हूँ। आप लोग ना स्मॉल computer में Learners Garage Education सर्च करोगे तो जो मेरा पार्टिकुलर यहाँ डेटा होगा वहाँ से खुल के आ जाके आपके मोबाइल में उसको सेंड कर देगा, ठीक है। सर्च करेगा जाके एक्सेस करेगा इसको और आ जाके आपको सेंड कर देगा पुनः, ठीक है। तो यही काम होता है इंटरनेट का। तो वर्ल्ड वाइड वेब पर जो है से आप लोग ये काम किसे कीजिएगा, आप लोग गूगल पे कीजिएगा, ठीक है, यूट्यूब पे कीजिएगा। तो ये सब एक, एक बहुत सर्च इंजन है, ठीक है। क्या है सर्च इंजन, गूगल फेस, फेसबुक वगैरह देख रहे हैं, ये सब सर्च इंजन है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, यही प्रोसेस होता है सर्च इंजन का काम करना कि इंटरनेट पर डेटा को एक्सेस करना, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, यही हो गया आंसर कि वर्ल्ड वाइड वेब पर एक दस्तावेज की खोज करता है। थोड़ा सा आगे चर्चा करेंगे, जैसे कि सर्च इंजन में बहुत सारा आप लोग सुने होंगे नाम, जैसे गूगल क्रोम है, माइक्रोसॉफ्ट का एज होता है, ठीक है, ओपेरा मिनी बहुत पहले था, अब तो यूज में नहीं रहा। बैदू, आप लोग बता सकते हैं बैदू जो है से किस जो कंट्री का ये जो है से सर्च इंजन है, बताइएगा, इंपॉर्टेंट है।
चलिए डब्ल्यू डब्ल्यू थोड़ा सा याद रखिएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू जो है से ट्रिपल डब्ल्यू है इन्वेंट, अच्छा इसका full form world wide web ना, याद रखिएगा, ये भी आ सकता है। जो है से टिम बर्नर्स ली के द्वारा इसको डेवलप किया गया था, ठीक है, डिस्कवर किया गया था। ऐसे तो इन्वेंट बोल सकते हैं क्योंकि डिस्कवरी इन्वेंशन में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, यहाँ पे चर्चा करना उचित होगा नहीं। और फादर ऑफ इंटरनेट जो है हम लोग डॉक्टर विंट सर्फ को बोलते हैं, विंट सर्फ, इसको याद रखिएगा। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, भारत में इंटरनेट जो सर्विस हुआ था उसको शुरुआत 1995 में हुआ था और पहले बार जो मोबाइल हुआ था बना था वो मोटोरोला कंपनी का मोबाइल था, ठीक है। और जो फर्स्ट जो है से मार्टिन कूपर को जो है से मोबाइल बनाने का श्रेय दिया जाता है, ठीक है, मोबाइल फ़ोन। और ऐसे तो टेली टेलीविजन टेलीफोन आप लोग जानते हैं ना, टेलीफोन वो ग्राहम बेल बनाए थे, ठीक है, ग्राहम बेल। उनकी पत्नी का जो थी गर्लफ्रेंड उनका नाम था हेलो, ठीक है <laughs> ठीक है, तो कुछ नाम था पूरा हेलो ही नाम था, तो हेलो ही उसको बोलते थे। That is तो भाई हम लोग जो है से फ़ोन पे हेलो बोलते हैं। तो I hope कि क्लियर हो गया सारा स्लाइड, ठीक है। मार्टिन कूपर मोटोरोला कंपनी का पहला फ़ोन था, मार्टिन कूपर है से फ़ोन बनाने का श्रेय दिया जाता है। और ग्राहम बेल जो है से जो है से टेली टेलीफोन का आविष्कार किया था, ठीक है, इसको याद रखिएगा। देखिए यहाँ से बताना है computer का कौन सा बेसिक कार्य नहीं है, फंडामेंटल कार्य नहीं है। तो देखिए computer जब आप लोग देखे होंगे कि क्या होता है computer में टोटल ऐसे ध्यान से देखा जाए तो computer का चार मेन पार्ट होता है। ये देखिए ये भी आप, आप, आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट होगा, बता रहा हूँ। computer का चार पार्ट होता है। सबसे पहला देखिए कीबोर्ड देखिएगा, उसके बाद एक सीपीयू होता है, ठीक है, उसके बाद मॉनिटर देखिए याद रखिएगा, एक माउस होता है, ठीक है। तो ये चार पार्ट जो होता है computer का मेन पार्ट होता है, बाकी सारे पार्ट को पेरीफेरल डिवाइसेस कहा जाता है। जैसे computer में आपके आप लोग प्रिंटर लगा कर रखे हो तो क्या computer का पार्ट है? नहीं है, प्रिंटर रहे चाहे नहीं रहे computer काम करेगा, लेकिन इसके बिना आप लोग काम नहीं कर सकते हो, ठीक है। माउस के बिना, अरे मैं माउस के बिना, मॉनिटर के बिना, सीपीयू के बिना और कीबोर्ड के बिना काम चलेगा ही नहीं। सबसे पहले तो आप लोग को कीबोर्ड जरूरी पड़ेगा क्योंकि डेटा को डालना होगा, इनपुट डाटा देना होगा, तो क्या होगा, वहाँ से कीबोर्ड जरूरी पड़ेगा। तो कीबोर्ड के बिना आप लोग डेटा इनपुट नहीं करिएगा, जब तक इनपुट डालिएगा नहीं तब तो computer को कैसे समझेगा। तो सीपीयू क्या करता है, डेटा को प्रोसेस करता है, ठीक है, और फिर स्टोर भी करता है। अब यहाँ से इसको क्या करता है, मॉनिटर आपको दिखाता है कि आपने आपने क्या सर्च कर रहा है और क्या उसका रिजल्ट आया। और माउस का आप लोग को यूज पता हो, होता होगा, माउस भी एक इनपुट डिवाइस के अंतर्गत ही आता है, जो क्या होता है, जो आप लोग देखते होंगे कि स्क्रीन पर आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाना है, ठीक है, या स्क्रॉल करना है, पेज डाउन करना है, पेज अप करना है, तो ये सब माउस का कार्य होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसको याद रखिएगा ना। कीबोर्ड, सीपीयू, मॉनिटर और माउस, ये चारों मेन फंडामेंटल पार्ट्स होता है, बाकी सारे पेरिफेरल डिवाइसेस में आते हैं। तो देखिए, तो सबसे पहले मैं ये बात कर रहा था कीबोर्ड से आप लोग डेटा दिए, उसके बाद वो प्रोसेस किया, ठीक है, सीपीयू, उसके बाद उसको क्या किया, स्टोर किया, उसके बाद मॉनिटर पर आपको डिस्प्लेस किया, ठीक है, क्या किया, डिस्प्लेस किया, ओके।
तो ये सारा टोटल टोटल फंक्शन होता है, यानी कि डाटा को डालना, उसको प्रोसेस करना और आउटपुट देना, तीनों फंडामेंटल कार्य में आता है, ठीक है। अब स्टोर करना भी होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो आप लोग देख रहे हो कि टेक्स्ट को कॉपी करना, ठीक है, टेक्स्ट को कॉपी करना इसका फंडामेंटल कार्य नहीं होता है, ठीक है। तो यानी कि कॉपी करना, जैसे कि आप देखे होंगे ना कि आप लोग कंट्रोल प्लस ही दबाए तो कॉपी हो गया, उसके बाद कंट्रोल प्लस भी आप लोग दबाए तो पेस्ट हो गया, ठीक है। तो ये सारा चीज़ इसका मेन काम नहीं होता है। मेन काम होता है डेटा को एक्सेप्ट करना, यानी कि इनपुट हम लोग डालते हैं, उसके बाद प्रोसेस करना, डेटा स्टोर करना, ठीक है। तो यही सारा फंडामेंटल कार्य होता है computer का। कुछ कुछ कीबोर्ड शॉर्टकट आप लोग याद रखिएगा, कंट्रोल प्लस जेड जो होता है अंडू का होता है, कंट्रोल प्लस ये भी डिस्कस किया कॉपी होता है, उसके बाद कंट्रोल प्लस आपका भी होगा पेस्ट का, ठीक है। उसके बाद अगर कंट्रोल और प्लस ए होता है ऑल सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। कंट्रोल प्लस अगर डी दबाएगा तो डिलीट हो जाएगा। तो ये सारा बहुत सारे चीज़ जो है ऐसे क्या होता है, कीबोर्ड शॉर्टकट होता है, ओके। तो ये सब याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। आप लोग को बताना है यहाँ से कि कौन जो है आउटपुट डिवाइस का ग्रुप में है। देखिए स्कैनर और प्रिंटर और मॉनिटर, देखिए प्रिंटर और मॉनिटर तो आउटपुट डिवाइस है, लेकिन स्कैनर जो होता है, जो आप लोग देखे होंगे बारकोड स्कैन करता है, वो डेटा को लेता है, तो इनपुट डिवाइस हुआ, आउटपुट नहीं। कीबोर्ड देखिए अभी मैं चर्चा कर रहा था, कीबोर्ड क्या है, डेटा को हम लोग कीबोर्ड से टप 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 करके डालते हैं तो क्या हो गया, <laughs> कीबोर्ड जो है से एक आपका इनपुट डिवाइस हो गया। बाकी प्रिंटर प्रिंटर आउटपुट है, मॉनिटर भी आउटपुट है। माउस के बारे में देखिए, प्रिंटर और मॉनिटर, बहुत लोग कन्फ्यूजन होता है कि माउस जो है से आउटपुट डिवाइस है, नहीं, माउस इनपुट डिवाइस है। हम लोग इसमें कोई डेटा वगैरह को डालते नहीं है माउस से, ठीक है। माउस का यूज खाली एक जगह से दूसरी जगह का मूव करने के लिए होता है, इनपुट करने के लिए होता है, ठीक है। या कहीं क्लिक करते हैं तो उसमें हम लोग अंदर चले जाते हैं, तो माउस एक इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है, इसको याद रखिए, आउटपुट डिवाइस नहीं है। तो प्रिंटर हो गया, मॉनिटर हो गया, ये क्या हो गया, ये सब आउटपुट है, लेकिन इनपुट के चलते इसका आंसर नहीं हुआ। लेकिन प्लॉटर, प्रिंटर और मॉनिटर, ये तीनों जो है ग्रुप में आउटपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, ओके। थोड़ा सा नेक्स्ट स्लाइड में आपको थोड़ा और क्लियर होगा। यहाँ से देखिए इनपुट डिवाइस का टोटल ग्रुप दिया हुआ है और आउटपुट डिवाइस का दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ से देख लीजिएगा इसको। देखिए कीबोर्ड में बात किया, इनपुट डिवाइस है, ओके। आप ऑप्टिकल पेन है और स्कैनर है, यहाँ देखिए स्कैन करने वाला है, जॉयस्टिक है, गेमिंग वगैरह के लिए यूज होता है। उसके बाद बार कोड स्कैनर होता है, देखे होंगे ना जो कॉमर्शियल मार्केट्स होता है या फिर दुकान में अगर हमें जाइएगा, ठीक है, तो आप तो यही स्कैन करता है और उससे आप लोग को बिल बनाता है, ठीक है, डेटा इसे लेता है। तो सारा इनपुट डिवाइस हो गया। आउटपुट डिवाइस देख लीजिएगा हेडफोन, ठीक है, फिर हेडसेट हो गया, उसके बाद स्क्रीन है जिसको मॉनिटर पे आप लोग बोल सकते हो ना, उसके बाद लेजर प्रिंटर हो गया, ये सब डेटा क्या करता है, आउटपुट करता है। प्लॉटर हो गया, स्पीकर्स हो गया, ठीक है, इंकजेट प्रिंटर हो गया, ठीक है। ये सारा क्या है, ये सारा जो है से इनपुट आउटपुट डिवाइस के एग्जांपल है। लेकिन कुछ कुछ यहाँ से याद रखिएगा कि जो क्या बोलते हैं, ये सारा जो बीच में दिख रहा है वो इनपुट में ही आता है और आउटपुट में ही आता है। जैसे मोडेम, मोडेम का फुल फॉर्म याद है ना, मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। वाईफाई का, वाईफाई का फुल फॉर्म वायरलेस फिडेलिटी सब याद रखा करो यार, वायरलेस फिडेलिटी ये कुछ पूछा जा सकता है, ठीक है। मोडेम का होता है मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर। फैक्स देखे होंगे आप लोग, आता होगा। वेबकैम देखे होंगे, ठीक है। टच स्क्रीन, इनपुट आउटपुट दोनों है। सीडी डीवीडी आप लोग देख लीजिए। उसके बाद पेन ड्राइव है, ठीक है, डिजिटल कैमरा है। तो ये सारा चीज़ इनपुट आउटपुट दोनों में आता है। तो ये दोनों का ग्रुप हो गया। बाकी यहाँ से देख सकते हैं इनपुट और आउटपुट दोनों दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको स्क्रीन को थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, इनपुट इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और निर्गम ध्यान से पढ़िएगा। एक जो है सो निर्गम यानी कि आउटपुट कागज़ के मुद्रण हेतु वह प्रिंटर जो प्रकाश किरण का प्रयोग करता है, यानी कि एक बताना है कि कागज़ पर एक ऐसा प्रिंटर जो लाइट रे का यूज करता है, ठीक है, और उस पर क्या करता है, कागज़ पर जो है से इंक लेता है और उस पर है से उस पर पेंट मतलब प्रिंट करता है। तो बताइए उसका क्या होता है, तो ये लेजर प्रिंटर होता है ना, क्या होता है, एक लेजर प्रिंटर होता है। चलिए तो ये होता है, इंक लेता है और कागज़ पर जो है लाइट रे के रूप रूप में क्या करता है, प्रिंट करता है, तो लेजर प्रिंटर बोलते हैं। लेजर का फुल फॉर्म किसको किसको मालूम है भाई, लेज़र, ठीक है। देखिए लेजर होता है लाइट एम्पलीफिकेशन, ध्यान समझना, light amplification by stimulated emission of radiation, ठीक है। जिससे रेडिएशन होता है, सन का लाइट आप लोग देखे होंगे ना, रेडिएशन के थ्रू जो है से अर्थ पर पहुंचता है, ठीक है। रेडिएशन के थ्रू सन बनाता हूँ, रेडिएशन के थ्रू अर्थ पे आता है, ठीक है, क्योंकि बीच में तो कोई मीडियम नहीं है, और आप लोग जानते होंगे कि एयर से ऊपर कोई मीडियम है नहीं ना, वैक्यूम है। तो जो क्या बोलते हैं, जो आपका लाइट रे होता है एक क्या है, वो रेडिएशन के थ्रू ही आता है, उसको कोई मीडियम जरूरी नहीं होता है ना ट्रेवल करने के लिए। तो ये एक रेडिएशन पर ही काम करता है लेज़र, ठीक है, तो याद रखिएगा यही है light amplification by stimulated emission of radiation. इसका आंसर लेज़र हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा सिर्फ लाइन प्रिंटर ग्रुप है? सबसे पहले अंडरस्टैंड कीजिए कि लाइन प्रिंटर क्या होता है। लाइन प्रिंटर एक ऐसे टाइप का प्रिंटर होता है जो एक एक स्लाइड को ऐसे लाइन के रूप में प्रिंट करता है, ठीक है, समझ रहे हो, तो इसको बोलते हैं लाइन प्रिंटर। तो देखिए लाइन प्रिंटर में आपका ड्रम प्रिंटर और चेन, जिसको कभी कभी आप बैंड प्रिंटर भी बोलते हैं, आता है ना। तो यह देखिएगा ड्रम प्रिंटर और चेन बैंड प्रिंटर जो है से सिर्फ लाइन प्रिंटर ग्रुप के एग्जाम्पल है, तो इसको याद रखा जाए। देखिए एक ऐसा प्रिंटर बताना है जिस पर क्या होता है, कैरेक्टर जो होता है या अक्षर जो होता है बिना किसी मैकेनिकल किसी मैकेनिकल इंपैक्ट के बिना बनता है, यानी कि मैकेनिकल इंपैक्ट नहीं, यानी कि टच नहीं करेगा। तो क्या होता है, जब टच करेगा नहीं तो इंपैक्ट उस पर नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसको नॉन इंपैक्ट प्रिंटर बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। समझ में आ गई, बिना इंपैक्ट के, ठीक है, बिना इंपैक्ट के उस पर प्रिंट होते होते रहता है, तो उसको नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हम लोग बोलेंगे। यहाँ बताना है कि कौन जो है सो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। देखिए अभी तो मैं चर्चा कर रहा था लिनक्स और विंडोज़ के बारे में, ठीक है, विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट का है और लिनक्स आप लोग एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। लेकिन ओपन जो सोलारिस है, ओपन सोलारिस एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो करेक्ट आंसर आपका हो गया ये वाला, ठीक है, सी, ठीक है, ओपन सोलारिस एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो फिर ये क्या है, बता सकते हैं आप लोग, सर्च कीजिए जाके और कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए कि ओपन सोलारिस क्या है।
ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में क्या सही है बताइए। ओपन ओपन सोर्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है थोड़ा चर्चा कर लेंगे। तो देखिए जो उबंटू, स्यूज, स्यूज, मैंड्रिवा, उबंटू, डेबियन, ठीक है, ये सारा जो है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या है? Operating open source operating system, O S O S जिसको आप लोग बोल सकते हैं। तो ये सारा जो है सो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। थोड़ा सा देखिए आगे चलिए चर्चा हो जाएगा। एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसमें क्या करता है, कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है, ठीक है, और पब्लिकली, और इसको एडिट भी कर सकता है, ठीक है, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम को, ठीक है। चलिए, यानी सबके लिए ओपन रहता है, ऐसा याद रखिएगा, ठीक है। कुछ कुछ टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम आप लोग देख लीजिएगा, जैसे कि यहाँ पे देखिएगा बैच ऑपरेटिंग सिस्टम है, टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम है, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है और रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है। सब कुछ कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम का टाइप होता है, ठीक है। तो यही हो गया। जैसे ओपल एप्पल आईओएस का जो आईओएस का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको कोई एडिट नहीं कर सकता है। अगर फ़ोन वगैरह लॉक हो जाएगा ना, ठीक है, तो वो जो है ऐसे खुलेगा ही नहीं, बहुत प्रॉब्लम होता है। अगर फ़ोन लॉक हो गया कि अगर खो गया है तो सेकंड वाला पर्सन आप लोग फ्री रहिए, आपका डेटा को ज़िंदगी में एक्सेस नहीं कर पाएगा, ठीक है। बहुत प्रॉब्लम होता है उसको खुलवाने में, खुलेगा ही नहीं। तो चलिए यही सारा होता है। तो देख आप लोग समझ चुके होंगे कि ये सारा जो है से ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओ एस ओ एस है। इसको डायरेक्ट याद रखना, ए टू से ए फोर तक अगर ऐसे दिया हुआ है इस साइन, तो इस सेल का साइन को डिनोट करता है। तो इस इसका मतलब होता है सेल ए टू से लेकर सेल ए फोर तक। एक पैराग्राफ में इंडेंट, यानी कि इंटेंट नहीं है, इंडेंट है, उसको बढ़ाने के लिए, इंडेंट मतलब होता है ना स्पेस, याद रखिएगा, इंडेंट मतलब स्पेस बढ़ाने के लिए क्या यूज कीजिएगा, ध्यान समझिए। जैसे कि आप लोग को मान लेते हैं कि स्पेस इतना है, हमको इसको बढ़ा के इतना करना है, तो कंट्रोल प्लस एम यानी कि मार्जिन आप लोग दबाइएगा तो थोड़ा थोड़ा इसको बढ़ते जाएगा, क्या होगा, बढ़ते जाएगा, तो आप लोग का इंडेंट इतना बढ़ जाएगा, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एम दबा दीजिएगा, क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। एम से मार्जिन याद रखना ना, तो इंडेंट बढ़ जाएगा। वेरिफिकेशन की प्रक्रिया क्या होता है? देखिए वेरिफिकेशन की प्रक्रिया ऑथेंटिकेशन होता है। क्या होता है? ऑथेंटिकेशन मतलब, ऑथेंटिकेशन मतलब पता करना कि आप एक जेन्युइन पर्सन हो कि नहीं, जिसके जो अपना डेटा को एक्सेस कर रहा है। अब थोड़ा सा इसको समझ लेंगे ना, जैसे कि मान लेते हैं, अरे यार क्या हो गया, थोड़ा सा बंद हो चुका था ना। देखिए वेरिफिकेशन की प्रोसेस होता है ऑथेंटिकेशन की। क्या होता है? ऑथेंटिकेशन। थोड़ा सा इसको समझते हैं कि ऑथेंटिकेशन होता क्या है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लेते हैं एक यहाँ पे छोटा कम मेरे पास मोबाइल है, ठीक है, यहाँ पे दो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ओके, यहाँ पे यहाँ पे मैं ईमेल डालता हूँ अपना, फेसबुक को लॉगिन करना है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारा डेटा स्टोर है computer का, ठीक है, computer का सॉरी फेसबुक का डेटा स्टोर है। तो यहाँ से मैं ईमेल डाला, पासवर्ड डाला, उसके बाद ये डाटा जो है इस बड़े computer में जाएगा जहाँ पर मैं पहले से साइन अप करके रख चुका हूँ अपना डेटा को। तो वहाँ पे जाएगा, इसको इस डेटा से मैच करेगा। क्या करेगा? मैच करेगा। उसके बाद इसको यहाँ से सेंड करेगा हमको। अगर डेटा सही है तो बोलेगा कि चलो भाई आपको एक्सेस दे देते हैं, चलो आओ भाई देख लो क्या क्या करना है आपको इस बड़े बड़े computer पे। लेकिन अगर डेटा मैच नहीं किया तो ये जो है से आपको क्या करेगा, ये जो है से आपको डिनाई कर देगा, बोलेगा कि ना ना भाई आप डाल रहे हो पासवर्ड ऐसे रॉन्ग है, आप फिर बढ़िया से डालो, नहीं तो दो चार बार डाल दोगे तो लॉक कर देंगे फ़ोन आपका। <laughs> ऐसा होता नहीं है, ठीक है, जस्ट मजाक के लिए। तो ये ऐसा प्रोसेस पर एक काम करता है, ठीक है। तो यानी कि ऑथेंटिकेशन वेरिफिकेशन जो होता है ऑथेंटिकेट ऑथेंटिकेट करता है कि आप जो पार्टिकुलर पर्सन है वह सही में सही आदमी है या नहीं है, ठीक है, रियल पर्सन जो कि लॉगिन कर रहा है अपना डेटा को, तो ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस होता है, ठीक है। तो यही सारा कुछ कुछ क्वेश्चंस था। फिर मिलते हैं अभी नेक्स्ट पार्ट में। बाकी देखते हैं अभी इंग्लिश का वीडियो को फटाफट अपलोड करते हैं, जीएस पोर्शन भी डाला जाएगा। तो बाकी आप लोग शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करेगा और कमेंट करके अपना जरूर बताइएगा, फीडबैक जरूर दें। बाकी Learners Garage Education को सब्सक्राइब करके थोड़ा सपोर्ट करें, ठीक है। Thank you very much. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ लिखे में व्यस्त रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे भारतम।